भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता और मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री Kailash Joshi का रविवार को निधन हो गया। वो 90 वर्ष के थे। पिछले कुछ दिनों से जोशी बीमार चल रहे थे। भाजपा के मीडिया विभाग के प्रमुख ने बताया कि पूर्व मुख्यमंत्री जोशी का सुबह 11:15 बजे निधन हो गया। पारिवारिक सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार जोशी पिछले कुछ दिनों से बीमार चल रहे थे और उनका निजी अस्पताल में इलाज चल रहा था। आज अस्पताल में ही उन्होंने अंतिम सांस ली। देवास जिले के हाट पिपलिया तहसील में जन्मे जोशी जनसंघ के गठन के साथ उनसे जुड़े हुए थे। वो बागली विधानसभा क्षेत्र से 7 बार विधायक निर्वाचित हुए, भाजपा के प्रदेशाध्यक्ष रहे और वर्ष 1980 में वे विधानसभा चुनाव के बाद मुख्यमंत्री भी बनाए गए। वो राज्यसभा के सदस्य भी रह चुके हैं। मध्य प्रदेश के पहले गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री Kailash Joshi के निधन पर प्रधानमंत्री narendra modi और भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह ने शोक जाहिर किया। PM Modi ने ट्वीट कर कहा, Kailash Joshi एक ऐसे शूरवीर थे जिन्होंने मध्य प्रदेश के विकास में एक मजबूत योगदान दिया। उन्होंने मध्य भारत में जनसंघ और भाजपा को मजबूत करने के लिए कड़ी मेहनत की। उन्होंने एक प्रभावी विधायक के रूप में अपनी पहचान बनाई। उनके निधन से पीड़ा हुई, उनके परिवार और समर्थकों के प्रति संवेदना। वहीं इस दुखद घटना पर शोक जताते हुए अमित शाह ने ट्वीट किया, मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा के वरिष्ठ नेता Kailash Joshi जी के निधन का दुखद समाचार प्राप्त हुआ। वो एक जमीन से जुड़े हुए नेता थे जो सदैव जनता के हितों के लिए प्रयासरत रहे। मध्य प्रदेश में संगठन विस्तार में उनकी अहम भूमिका रही। मैं उनके परिजनों के प्रति संवेदना व्यक्त करता हूँ। दीपक कुमार, Punjab Kesari स्टूडियो, दिल्ली। यदि आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो कृपया पेज को लाइक कीजिए। यदि आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना हो।